Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel sahosoft solutions पर और आप देख रहे हैं हमारा Angular 11 का फुल ट्यूटोरियल सीरीज।
कि पिछले वीडियो में हमने एनजी क्लास के बारे में देखा कि एनजी क्लास का क्या कंसेप्ट होता है, कितने टाइप का होता है और अलग-अलग तरीके से हमने उसका एग्जाम्पल करके भी देखा कि एनजी क्लास कैसे हम यूज कर सकते हैं। और दोस्तों आज आपके लिए मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूं जिसमें हम ये देखेंगे कि डाटा बाइंडिंग का क्या कंसेप्ट होता है, कितने टाइप का होता है, इन सारे चीज़ों को हम डिटेल्स में इस वीडियो ट्यूटोरियल में देखेंगे। दोस्तों आप इस वीडियो को केयरफुली देखिए क्योंकि as a developer, as a designer और और इंटरव्यू पर्पस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है।
रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मैं जैसे ही कोई नया वीडियो डालूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले और आप हमेशा अपडेटेड रहें।
चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल को। दोस्तों data binding basically means interacting with data, means कि we can say that the interaction between template and business logic is called data binding, right. Means कि इसमें हम इंटरेक्शन बिल्ड करते हैं, मींस कि टेम्पलेट से, मींस कि जो हमारा एचटीएमएल पेज होता है और जो बिजनेस लॉजिक हमारा टीएस फाइल होता है, दोनों के बीच में हम इंटरेक्शन बिल्ड करते हैं, मींस कि डेटा को बाइंड करते हैं। मींस कि हम अपने लॉजिक पेज से, टीएस पेज से हम कोई डेटा भेजकर व्यू पेज पर बाइंड करते हैं, या फिर हम किसी व्यू पेज पर से डेटा में कुछ चेंज करके अपने जो हमारा टाइप स्क्रिप्ट पेज है उस पर इफेक्ट मिलाते हैं, फिर उसके वेरिएबल को चेंज कर लेते हैं, राइट। तो ये, ये होता है हमारा डेटा बाइंडिंग, मीन्स कि हम डेटा को बाइंड करते हैं, शो कराते हैं डायनेमिकली अपने व्यू पेज पर, राइट। तो वो कैसे करते हैं, क्या कितने टाइप का होता है, कितने क्लासिफिकेशन होते हैं, चलिए देखते हैं एक एक करके इसमें। तो दोस्तों data binding equal to communication means कि इस इमेज के थ्रू मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों कि कंपोनेंट जो होता है, आप एक एरो पर देख रहे हैं कि यहाँ पर कंपोनेंट जो हमारा बॉडी लॉजिक होता है जिसमें टाइप स्क्रिप्ट की कोडिंग की हुई होती है, तो यहाँ से डेटा हम पुश करते हैं, पास करते हैं और, और टेम्पलेट व्यू पर हम डेटा को दिखाते हैं, राइट। और एक दूसरा वे होता है दोस्तों कि हम टेम्पलेट में कुछ चेंज करके, मान लो दोस्तों हमारे पास टेक्स्ट बॉक्स है व्यू पेज पर, उसमें कुछ डेटा चेंज करते हैं और वो डेटा हम अपने टाइप स्क्रिप्ट पेज पर लाकर अपने वेरिएबल में रख लेते हैं, फिर वेरिएबल में असाइन कर लेते हैं। तो मीन्स कि दोनों तरीके से हम कर सकते हैं डेटा कम्युनिकेशन, राइट। इसमें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो मैं आगे जब दिखाऊंगा इसमें तो आपको समझ में आएगा कि ये किस टाइप का कम्युनिकेशन है, राइट। तो दोस्तों बेसिकली डेटा बाइंडिंग को हम दो वे में, दो टाइप में बांट सकते हैं, क्लासिफाइड कर सकते हैं। एक तो होता है वन वे बाइंडिंग और दूसरा होता है two way binding, right. Again one way binding को हम टू क्लासिफिकेशन में बांट सकते हैं। एक तो होता है दोस्तों जिसमें बहुत सारे बाइंडिंग होते हैं, कंपोनेंट टू व्यू, राइट। मीन्स कि हम कंपोनेंट, अब कंपोनेंट का यहाँ पर दोस्तों एक लॉजिक पेज जो कि हमारा टाइप स्क्रिप्ट पेज है, उससे हम व्यू पेज पर डेटा को बाइंड करते हैं। तो इसमें बेसिकली हमने पांच टाइप को हमने बता रखा है। यहाँ पे एक इंटरपोलेशन है दोस्तों, आप इसको आप गौर से नोटिस करके आप नोट कर सकते हैं या फिर नोटिस करके आप देखिए, क्योंकि यहाँ मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कंपोनेंट टू व्यू मीन्स कि हम कंपोनेंट से डेटा को पास कर रहे हैं अपने एचटीएमएल पर, माने कि वेब पेज पर, व्यू पेज पर, जो कि हमारा टेम्पलेट है। जैसा दोस्तों हम प्रोजेक्ट क्रिएट करके हमने दिखाया था तो उसमें हमने बताया था कि component dot H T M L page होता है जो कि हमारा व्यू पेज होता है, राइट, जो उसमें हम टेम्पलेट होता है, राइट। एक होता है दोस्तों हमारा कंपोनेंट डॉट टी एस फाइल, तो हो गया कंपोनेंट, मीन्स को लॉजिक पेज हो गया। इससे डेटा पास करके जब हम एच टी एम एल पेज पर बाइंड करेंगे तो ये हो गया कंपोनेंट टू व्यू। ये किसका टाइप है, वन वे बाइंडिंग का। तो इसमें दोस्तों होता है इंटरपोलेशन बाइंडिंग, अगला होता है प्रॉपर्टी बाइंडिंग। इंटरपोलेशन वर्ड आपको सुना हुआ लग रहा होगा क्योंकि मैंने इसको यूज कर रखा है इस वीडियो सीरीज में, किस, किसी किसी वीडियो में हमने इस वर्ड को यूज किया है और मैं बोला था कि आगे हम बताएंगे। तो दोस्तों हम इंटरपोलेशन बाइंडिंग के बारे में इसके बाद देखेंगे। इस वीडियो के बाद जो हमारा वीडियो आएगा उसमें हम इंटरपोलेशन बाइंडिंग के बारे में ही डिस्कस करेंगे, उसका प्रैक्टिकल करेंगे कि इंटरपोलेशन बाइंडिंग होता क्या है, कैसे यूज करते हैं। मीन्स कि दोस्तों इस वीडियो में जितने भी हमने टाइप बता रखा है एक एक करके सारे बाइंडिंग के बारे में हम एक एक करके देखेंगे आने वाले वीडियोज में, राइट। अगला होता है दोस्तों प्रॉपर्टी बाइंडिंग। प्रॉपर्टी बाइंडिंग के बारे में हम देखेंगे। स्टाइल बाइंडिंग और क्लास बाइंडिंग की जहां तक बात है दोस्तों, तो आपने पिछले वाले वीडियोज में जिसमें हम स्टाइल और क्लास की बात किया था हमने, तो उसमें हमने क्लास और स्टाइल बाइंडिंग को बाइंड करके दिखाया था, राइट, लेकिन छोटे लेवल पर, मीन्स हम कैसे अप्लाई करते हैं, राइट। और अगला होता है एट्रीब्यूट बाइंडिंग, राइट। उसके बाद दोस्तों दूसरा जो होता है व्यू टू कंपोनेंट, मीन्स कि अगेन हम दोस्तों अगर हम एच टी एम एल से और कंपोनेंट पेज पर कोई डेटा लेकर आते हैं, राइट, मीन्स कि टेक्स्ट बॉक्स से डेटा को हम सेव करके इंटर करके उसको हम किसी वेरिएबल में साइन कर लेते हैं, तो हो गया मीन्स कि हमारा व्यू टू कंपोनेंट। तो उसमें हम इवेंट बाइंडिंग का यूज करते हैं, मीन किसी ना किसी इवेंट पर हम डेटा को पुश कर देते हैं कंपोनेंट पेज पर, राइट। तो इसके बारे में भी हम प्रैक्टिकल करके आने वाले वीडियोज में देखेंगे। तो दोस्तों आप हमारे साथ बने रहिए। अगर इसके बाद क्या होता है दोस्तों कि डेटा बाइंडिंग का जो अगला क्लासिफिकेशन होता है two way binding, right. Means कि ये बहुत इंपॉर्टेंट बाइंडिंग है दोस्तों, क्योंकि जनरली ये प्रोजेक्ट में यूज होता ही होता है। इसमें क्या होता है दोस्तों कि दोनों तरफ से हम डेटा को बाइंड करते हैं। मीन्स कि अगर एक सिनेरियो ऐसा होता है दोस्तों, मान लो कि हमारे पास एक टेक्स्ट बॉक्स है, राइट, टेक्स्ट बॉक्स में कोई डेटा चेंज करते हैं तो उसका इफेक्ट तुरंत हमारे जो टीएस फाइल है उसमें किसी ना किसी वेरिएबल में अगर हमें साइन कर रखा है तो वहां पर इफेक्ट होता है। अगर उस वेरिएबल में हम कुछ चेंज करते हैं तो हमारे टेक्स्ट बॉक्स में भी उसका डेटा शो होगा, चेंज किया हुआ, माने अपडेट किया हुआ। मीन्स कि दोनों तरफ से एक जगह चेंज करते हैं तो वहां इफेक्ट होता है और वहां पर इफेक्ट चेंज करते हैं तो व्यू पेज पर इफेक्ट होता है। मीन्स कि हम दोनों तरफ से डेटा को बाइंड कर रहे हैं, तो इसको हम टू वे बाइंडिंग कहते हैं, राइट। तो इसका भी प्रैक्टिकल हम करके देखेंगे आने वाले वीडियोज में दोस्तों। तो इसके बाद दोस्तों आता है हमारा कि binding type can be grouped into three categories, right. Means कि हम तीन कैटेगरीज में भी हम इसको ग्रुपिंग कर सकते हैं। एक तो हो सकता है सोर्स टू व्यू, जिसको हम कंपोनेंट बोलते हैं, जैसा कि हमने वन वे बाइंडिंग में बताया कि सोर्स से हम कंपोनेंट से व्यू पेज पर लेकर जाते हैं, तो एक ग्रुप हो गया। अगला ग्रुप है व्यू टू सोर्स, मींस कि हम एचटीएमएल से व्यू पेज पर लाते हैं, एचटीएमएल से हम सोर्स पेज पर जो टीएस फाइल होता है उस पर लेकर आते हैं डेटा, ये अगेन ये वन वे बाइंडिंग हुआ। और अगला हुआ टू वे सीक्वेंस, मींस कि व्यू टू सोर्स और सोर्स टू व्यू, मींस कि दोनों तरीके से एक साथ बाइंडिंग होता है, राइट। तो दोस्तों आज आपने इस वीडियो ट्यूटोरियल में ये देखा कि बाइंडिंग होता क्या है और कितने टाइप का होता है, राइट। तो आगे हम जो वीडियो लेकर आएंगे दोस्तों उसमें हम एक एक करके सारे एग्जाम्पल देखेंगे। तो अगला जो वीडियो होगा दोस्तों हमारा इंटरपोलेशन पर बेस्ड होगा, मीन्स कि उस वीडियो में हम इंटरपोलेशन के बारे में देखेंगे कि इंटरपोलेशन क्या होता है और उसको कैसे यूज कर डिटेल्स में प्रैक्टिकल करके देखेंगे। तो इसलिए आप हमारा अगला वीडियो जरूर देखें। और इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।
अगर आप बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप बहुत ही बड़े कॉर्पोरेट में काम करें बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से प्रोफेशनल की तरह और अच्छे से इंटरव्यू क्रैक कर सकें, अपने सैलरी को हाई दे सकें एक अच्छा सा, तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम आपको प्रोवाइड करते हैं बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग, जिसमें कि पूरा एंगुलर कवर कराया जाता है, एंगुलर 2 से लेकर 10 तक के सारे कंसेप्ट, पूरा का पूरा टाइप स्क्रिप्ट, क्योंकि आपको टाइप स्क्रिप्ट में कोडिंग करना होता है, पूरा R X J S library हम कवर कराते हैं अपने online class में, जो कि बहुत लोग नहीं पढ़ाते हैं, आप कहीं क्लास करने जाते हैं तो वो पूरा आपको कवर कराया जाएगा, क्योंकि R X J S library जो है एंगुलर का हार्ट माना जाता है। ये सारी चीज़ें जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ आपको यूट्यूब पर आपको कॉर्पोरेट लेवल का नहीं मिलेगा, कोई नहीं डालता है, ये सारे पेड होते हैं और क्लास में बहुत ही कॉर्पोरेट लेवल का पढ़ाया जाता है। हमारा क्लास जो है इसी चीज़ के लिए फेमस है कि हम कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग देते हैं। इसके अलावा हम आपको सिखाएंगे एंगुलर मटेरियल और बूटस्ट्रैप भी कैसे यूज करते हैं एंगुलर में, ये सब कुछ आपको सिखाया जाता है। एपीआई इंटीग्रेशन सिखाया जाता है, एपीआई बनाना सिखाया जाता है, मतलब कि बैकएंड वाला पार्ट भी हम सिखाते हैं अपने क्लासेज में। उसके बाद प्रोजेक्ट ट्रेनिंग दिया जाता है। प्रोजेक्ट ट्रेनिंग में आपको ई कॉमर्स का एप्लीकेशन डेवलप करना सिखाया जाएगा, जो कि, अ, बहुत ही कॉर्पोरेट लेवल का होगा, बहुत ही ब्रॉड लेवल का होगा, जैसे कि आप फ्लिपकार्ट अमेजोन यूज करते हैं, उस लेवल का एप्लीकेशन डेवलप करना आपको सिखाया जाएगा। तो आप हमारा online class ज्वाइन करके अपने सैलरी को एक अच्छा सा हाइक दे सकते हैं, इंटरव्यू क्रैक कर सकते हैं। देखिए, अगर आप कहीं से पढ़ते हैं, दो तरीके होती है कि अगर आप मान लीजिए कि आप किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ने जाते हैं तो इंस्टीट्यूट में आपको कौन पढ़ाता है, एक तरीके से वो टीचर होगा, फैकल्टी होगा। और सच्चाई ये है कि टीचर या फैकल्टी कौन बनता है, जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जॉब नहीं ले पाता है। जो खुद ही जॉब नहीं ले पाया तो आपको क्या ट्रेनिंग देगा, वो आपको केवल बुक वाला नॉलेज देकर आपको भेज देगा। लेकिन आप वही पढ़ के आप जब जाते हैं कंपनी में काम करने तो आप वहाँ पर काम नहीं कर पाते हैं, फिर आपको भागकर अच्छे से स्टडी करना पड़ता है, या फिर तो आपको आप काम नहीं कर पाएंगे, बोरियत फील करेंगे, या फिर आपको निकाल दिया जाएगा। और हमारा क्लास किस लिए फेमस है, क्योंकि हमारे यहाँ कोई टीचर नहीं है, हमारा जो टीम है, जो हम लोग हैं, किसी न किसी बड़े एमएनसी में काम करते हैं, तो हम लोग वही चीज़ अपने ट्रेनिंग में प्रोवाइड करते हैं जो डायरेक्टली कॉर्पोरेट में किया जाता है, काम किया जाता है, रियल चीज़ें हम आपको बताते हैं। इसलिए हमारा क्लास फेमस है। जो हमारे यहाँ से ट्रेनिंग ले लेता है उसको कहीं भी इंटरव्यू क्रैक करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है, क्योंकि हम वही चीज़ बताते हैं जो डायरेक्ट इंटरव्यू में पूछा जाता है। सामने वाले को लगता है कि आपके पास प्रॉपर नॉलेज है, एक दो साल से आपने काम किया है, उस लेवल का नॉलेज हम अपने क्लास में ज्वाइन, क्लास में हम पढ़ाते हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उस पर क्लिक करके अभी विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट sahosoft dot com पर और अपना बैच चूज कीजिए, चेकआउट कीजिए और क्लास ज्वाइन कर लीजिए। कल से ही अपना क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप इंक्वायरी करना चाहते हैं तो हमारे ऑफिशियल मोबाइल नंबर्स भी अवेलेबल है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या इ-, इस वीडियो के स्क्रीन पर भी आपको नीचे में दिख रहा होगा हमारा मोबाइल नंबर। आप तुरंत कॉल कीजिए, इंक्वायरी कीजिए और क्लास ज्वाइन कीजिए।